कि नमश्कार चरहट के हिंदी में आपका स्वागत है आए आज जानते हैं एक नवंबर का अंक जोदिज भविशफल आपके लिए क्या लेकर आया है जोदिज गंडगे में किसी भी व्यक्ति का शुबंक उस व्यक्ति के जनमतिती के अनुसाल लगाया जाता है जैसे मूलांग कहते हैं मुलांग चनंचिथी के यो को यो Cash कहा जाता है। जैसे यदि किषी वैक्ती का चनंचिथे 22 अपरेल को हुआ है तो इंदोनों का यो दो जमा 2 4 आता है इसे ही आं मुलांग कहा जा जाता है वही उसकी जनंतिथी जनंक महा और जनंच मोण इसका कुल योग भाग्यांग कहलाता है जैसे अगर किसी का जनम दिन 22 अप्रैल 1996 हुआ है तो इन सभी यंकों के योग को भाग्यांग कहा जाएगा यानि आपको भाग्यांग 6 होगा आएब जान लेते हम आज सभी मुलांक के भविशेफल को मुलांक एक आर्थिक बजट मन के अनुकूल रह सकता है कुछ निर्णों को लेकर मनोबल कमजोर रहेगा किसी आयोजन या धार्मी समारों भाग लेना पड़ सकता है धनिश्ट मित्र या रिष्तिदार से मिलने पुर शुब रंग लाल रंग मुलांक दो वहवार वक्रम के सकरात्मक परिवर्दन लाएंगे महमानों का आगमनाज हो सकता है और आप उनकी आफ़गत में वैस्त रहेंगे किसी सरकारी दफ्तर के चक्कर लग सकते हैं इंट्विव का परिणाम आज अच्छा रहेगा आप अप संताओं का भरपूर इस्तमाल करेंगे ताम पत्ते संबंदों मधूरता की स्थिदी बन रही है आपके लिए शुब रंग के लिए मूलांक तीन आर्थिक हालात वापक्ष पहले से मजबूत बनेंगे परिवार के साथ घूमने फिर निवा पिकनिक आदी का कारेक्रम बन सक सकती हैं आपके लिए शुबंग के ग्यारा और शुब रंगे मूलांक चार आज आप रचनात्मक परतीबा के बल पर सफलता हासिल कर सकती हैं कि खुशाली के लिए नई यूजनाय बनाएंगे विरत के कारें में समय वद्धन दोनों नश्ट हो सकते हैं रुपेसों के लें पांच मूलांक व्यापार में कोई बड़ी डिल हो सकती है कारुबार को बढ़ावा पढ़ाने के लिए नए नए विचार और आइडिया आज आपके दिमाग में आएंगे इन विचारों को किर्यामवित करने के लिए लाब मिलेगा अफसरों की कमी नहीं रहेगी संतान पर है मूलांक 6 जीवन के हर पहले पकड़ी परती होगी ताका सामने करना पड़ सकता है रुकावटे पार करने के बाद इस अफलता प्राप्त होगी कोट कचैरी की कारेज जटिलता से हो पाएंगी तनाववा चिंताओं से घरे रह सकते हैं किसी पार्टी है समारों में जाने क त्यारियां आज आपको आनंदे लाएंगे आपके लिए शुबंक 32 और शुब रंगे नारंगी मुलांक 7 आपके वैबसाय काम धंदे आदि बिना किसी रुकावट के आज बढ़ते चले जाएंगे सरकारी कारे बनेंगे पोच्च पददिकारी उसे अच्छा संबंद बन स मुलांक 8 आज नए लोगों के साथ व्यपारिक साज़ेदारी हो सकती है विवागये पर इक्षा पढ़ना मनुकूल हो सकता है स्वास्त का ध्यान रखें सिर्दर्द की सिकायत हो सकती है शुक शांती बना कर रखें संतान की सिक्षा पर पैसे खर्चोंगे आज के लिए थोड़ी सी चंदता रह सकती है प्रेमी प्रेमी का कि समन्दों में आज मदूरत आएगी आज के लिए शुब अंके सोला सुब रंग हरा रंग तो आज हमने जाना सभी मुलांक वालों का भरिश्य फल्क यदि आपको आज का यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको सबस्क्राइब करें तो आज ही सबस्क्राइब कर लें ताकि आने वारे नई वीडियो के लिए सबसे पहले आसके धन्यवाद